नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेद के संबंध में सवाल जवाब की हमारी श्रृंखला का ये तीसरा वीडियो है। तो चलिए बिना समय गवाए हम इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करता हूं और सवाल जवाब की श्रृंखला को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी को एक बार पुनः सूचित कर देना चाहूँगा कि यदि आप भी अपनी किसी समस्या के लिए या फिर आयुर्वेद के संबंध में कोई सवाल मुझसे पूछना चाहते हैं तो इस कमेंट सेक्शन में आप मुझसे अपने वो सवाल पूछ सकते हैं। मैं कल के वीडियो में आपके अधिक से अधिक सवालों के जवाब देने का प्रयास करूँगा। चलिए आते हैं अपने सवालों के ऊपर और पहला सवाल है, इन्होंने पूछा है गुदा मार्ग के मस्सों का इलाज बताइए। तो देखिए, एक बहुत ही प्रसिद्ध दवा इस समस्या के लिए जो प्रयोग की जाती है वो है अभयारिष्ट, और यह औषधि यूं ही इस समस्या के लिए प्रसिद्ध नहीं है। इस औषधि का प्रयोग बवासीर, भगंदर और कब्ज की अवस्था से पीड़ित 90 से 95% रोगियों में संपूर्ण या फिर बहुत ही प्रभावी असर दिखाता है। और सबसे खास बात इस औषधि की ये है कि यह पहली खुराक में ही लाभ दिखाना प्रारंभ कर देती है। चलिए अब अगला सवाल इन्होंने पूछा है, काफ़ी अच्छा सवाल मुझे ये लगा कि ज्वर होने के पश्चात जठराग्नि मंद हो जाती है, जबकि ज्वर में पित्त की अधिकता होती है जिसके कारण ज्वर होता है। तो ऐसे में पित्त बढ़ता है तो अग्नि तेज होनी चाहिए, भूख खुलकर लगनी चाहिए, परंतु होता ठीक इसके विपरीत है। आखिर ऐसा क्यों? देखिए, निश्चित तौर पर ज्वर की अवस्था में पित्त कुपित होता है और इसी कारण शरीर का तापमान भी बढ़ता है। पर जब हमारे शरीर पर विषाणुओं का आक्रमण होता है तो उन्हें समाप्त करने के उद्देश्य से हमारी जठराग्नि के तेज को कुछ समय के लिए मंद कर उसका प्रयोग विषाणुओं को समाप्त करने के लिए हमारा शरीर करना प्रारंभ कर देता है। इसी कारण ज्वर की अवस्था में जठराग्नि मंद हो जाती है, जबकि शरीर के अन्य अंगों में पित्त की अधिकता अनुभव होती है। चलिए अब आते हैं अगले सवाल के ऊपर। इन्होंने पूछा है, IBS की दिक्कत है, मल में आंव आता है, मल में चिकनापन बना रहता है, खाया पिया अच्छी प्रकार से हजम नहीं होता और शरीर दिन प्रतिदिन कमजोर होता चला जा रहा है। तो देखिए, आंव आने की समस्या में मैं आपको पहले भी बहुत बार बता चुका हूं कि बेलगिरी चूर्ण और इसबगोल की भूसी सबसे प्रभावी औषधियां हैं। और अगर यह समस्या बहुत अधिक पुरानी है, बहुत अधिक मात्रा में मल के साथ आंव आ रहा है, तो ऐसी अवस्था में एक बार चिकित्सा कर्म का प्रारंभ पंचकर्म से करने की आवश्यकता होगी ताकि आंतरिक शुद्धि आपको प्राप्त हो पाए। तत्पश्चात आप औषधियों का प्रयोग प्रारंभ करें। ऐसी अवस्था में रुक्ष भोजन और उपवास औषधि के समान लाभ प्रदान करने वाले होते हैं। इसके अलावा इस अवस्था में बिल्वासव, कुटजारिष्ट, कुटज घनवटी, चित्रकादिवटी, गंधकराजवटी, हिंगवाष्टक चूर्ण, हरड़, अजवाइन और पुदीने का अर्क काफ़ी लाभकारी होता है। पर ऐसी स्थिति में एक बहुत ही बड़ी गलती इस समस्या से जूझ रहे रोगी अवश्य करते हैं या अधिकतर करते हैं, क्योंकि दिन प्रतिदिन शरीर कमज़ोर होता चला जा रहा है। तो ऐसी अवस्था में अपनी समस्या को दूर करने वाली विभिन्न औषधियों का प्रयोग करने के साथ साथ वो कहीं ना कहीं अपने वजन को बढ़ाने वाली बहुत सी आयुर्वेदिक औषधियाँ या फिर अन्य तरीकों का प्रयोग करना प्रारंभ कर देते हैं। तो ऐसे में कुछ हद तक जो उन्हें लाभ आयुर्वेदिक औषधियों के प्रयोग से अपनी पाचन तंत्र की समस्या में अनुभव हो रहा होता है या प्रारंभ होता है लाभ होना, तो उसे वो वज़न को बढ़ाने वाली औषधियों के नकारात्मक प्रभाव से या तो समाप्त कर देते हैं या फिर अपनी स्थिति को और अधिक बिगाड़ लेते हैं और इसी चक्रव्यूह में वो घूमते रहते हैं, कहीं पर भी नहीं पहुंचते। तो ऐसे में पहले पेट पर ध्यान दीजिए, उसके बाद सेहत पर ध्यान देना आपके लिए लाभकारी रहेगा और यही प्रभावी उपाय है इस समस्या को दूर करने का। चलिए अब आते हैं अगले सवाल के ऊपर, पर उससे पहले एक छोटी सी जानकारी मैं आपको दे देना चाहूँगा। कल के आ, सवाल जवाब के वीडियो में मैंने झंडू पंचारिष्ट और कुमारी आसव के बारे में आपको बताया था, तो आप में से किसी एक ने पूछा था कि क्या दोनों को साथ में मिलाकर लिया जा सकता है। देखिए, मिलाने की आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि कुमारी आसव एक प्रकार से झंडू पंचारिष्ट का अभिन्न अंग है। तो अगर आपके चिकित्सक आपको इसके लिए निर्देशित करें तभी आपको दोनों का साथ में प्रयोग करने की आवश्यकता है, अन्यथा झंडू पंचारिष्ट का प्रयोग ही पर्याप्त रहता है। अब बात करते हैं अगले सवाल की। इन्होंने पूछा है, स्पोर्ट्स खिलाड़ियों के लिए कुछ बताइए जिससे शरीर में पावर आए। देखिए, कल भी मैंने स्टेमिना को बढ़ाने वाला एक नुस्खा आपको बताया था और आज भी मैं एक आसान सा नुस्खा आपको बतला देता हूं जो आपकी शक्ति में वृद्धि करेगा और साथ ही साथ आपके स्टेमिना को भी ये बढ़ाने का कार्य करेगा। इस नुस्खे के लिए आपको आवश्यकता होगी अश्वगंधा, गोखरू और मुलेठी। मात्र इन तीन चीज़ों का आपको प्रयोग करना और इन तीनों के वजन के बराबर आपको धागे वाली मिश्री का चूर्ण इसके अंदर मिला देना है और इन सबको अच्छे प्रकार से मिलाकर तकरीबन छः से आठ ग्राम की मात्रा में सुबह शाम भोजन के पश्चात विषम मात्रा में शुद्ध देसी घी और शहद मिलाकर प्रयोग करना चाहिए। परंतु इसे प्रयोग करते समय पाचन तंत्र के बलाबल का निश्चित तौर पर आपको ध्यान रखने की आवश्यकता होगी, अन्यथा लाभ के स्थान पर हानि प्राप्त होती हुई दिखाई देगी। चलिए अब बात करते हैं अगले सवाल की, और यह सवाल दरअसल कमेंट में किसी ने नहीं पूछा है, मैं अपनी तरफ से इस सवाल को ले रहा हूं क्योंकि आप में से बहुत सारे रोगी जो मुझसे मिलते हैं या फिर आ, मुझसे फ़ोन के माध्यम से कंसल्टेंसी लेते हैं, उनका ये ये एक प्रमुख सवाल रहता है। तो ऐसे में मुझे लगा कि आप सभी के साथ इसे साझा अवश्य करना चाहिए।
अधिकतर रोगी कहते हैं कि हमारे लिंग पर नसें दिखाई देना प्रारंभ हो गई हैं, जिसको लेकर हम चिंतित हैं, हम घबराए हुए हैं, क्योंकि लिंग पर नसें दिखाई देना कमजोरी की निशानी है। हम क्या करें, हम बहुत अधिक परेशान हैं। तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब देने से पूर्व मैं आप सभी से पूछना चाहूँगा, आप सभी ने बॉडी बिल्डर वगैरह तो अवश्य देखे होंगे जो खूब वजन उठाते हैं, खूब मेहनत करते हैं, अच्छी बॉडी बनाए रखते हैं, और उनके हाथों और पैरों को भी आपने अवश्य देखा होगा। तो आपने कभी नोटिस किया उनके हाथों पर नसें उभरी हुई दिखाई देती हैं? तो आप वाले लॉजिक के हिसाब से उनके हाथ आपके मुकाबले कमज़ोर होने चाहिए, नहीं? दरअसल हमारे लिंग पर फैट नहीं होता है, जिसके कारण वो नसें दिखाई देती हैं और यह किसी भी रूप से कमज़ोरी की निशानी नहीं होता। अब आप लोग सोचेंगे कि यह कमज़ोरी की निशानी नहीं होता तो बार-बार बहुत से वीडियो में हमें ये देखने को, ये सुनने को क्यों मिलता है कि नसें दिखाई देना कमज़ोरी की निशानी होती है। देखिए, अब यहाँ व्यापार का प्रवेश होता है, इलाज का नहीं, व्यापार का प्रवेश होता है, और यह व्यापार है डर का। आपको एक ऐसी चीज़ के लिए डराया जा रहा है जो सभी के साथ होती है, पर इसके बारे में खुलकर चर्चा नहीं होती, जिसके चलते आ, हमें ये अनुभव होता है कि केवल हमारे साथ ये घटित हो रहा है, और इसी डर को और अधिक बढ़ाया जाता है पैसों के लिए। बस समझ लीजिए, उन पैसों के लिए ही आपको एक ऐसी बीमारी का शिकार बनाया जाता है जो दरअसल आपको है ही नहीं, किसी को नहीं है। चलिए अब बात करते हैं अगले सवाल की। इन्होंने पूछा है, गैस बहुत अधिक बनती है, पेट हमेशा फूला रहता है, क्या किया जाए? तो देखिए, सबसे पहला काम जो आपको करने की आवश्यकता है वो है अपने खाने को आप नियमित करें। एक नियत समय पर एक नियत मात्रा में ही भोजन ग्रहण करें। किसी दिन भोजन अच्छा लगा तो अधिक खा लिया, किसी दिन भूखे रह गए, ये नहीं। इसके अलावा रात्रि को भोजन थोड़ा हल्का करें, रात्रि के खाने और सोने के बीच दो ढाई घंटे का अंतर आप अवश्य रखें। और अगर गैस वगैरह बहुत अधिक बनती है तो प्रोटीन की मात्रा भी आपको थोड़ी कम करनी पड़ेगी अपने खाने में। इसी के साथ इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखें, कब्ज किसी भी हालत में ना रहे। और रही बात औषधियों की, तो हिमालय गैसेक्स काफ़ी अच्छी औषधि है इस प्रकार की अवस्था में प्रयोग करने के लिए। इसके अलावा हिंगवाष्टक चूर्ण, चित्रकादिवटी, गंधक राजवटी, लवण भास्कर चूर्ण, कुमारी आसव आदि अन्य बहुत सी औषधियों का प्रयोग किया जा सकता है। हाँ जी हाँ, झंडू पंचारिष्ट का भी यहाँ प्रयोग किया जा सकता है इस समस्या को दूर करने के लिए। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। नमस्कार।